लगाते हैं यहां का मच्छादानी हटाते हैं तो दोस्तो जैसे मैं सो के उठी देखिए उसी तरह हूँ सुवे सुवे तो रात को यह परोफ दोस्तो हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आशा करती हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे जो भी यह दिदी हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सुब्क्राइब कर लिजिए लाइक करना भूलिएगा तो आज पांच बज़े से ही ब्लोगिंग करना सुन कर दी हूं लास्ट तक वीडियो देखना आप सब अच्छा लगेगा प्लीज तो सुबा सुबा का टाइम है यहां भी दिन नहीं निकला है हलका हलका भी भगवान दिख रहे हैं यहां पर चंदन लेटे हुए हैं चंदन को पहले जगाती हैं मच्र बहुत काटते हैं यहां देखिए अन्जली अन्जली और सीतल गुंजन सब लेटी हुई हैं सबको जगा रहे हैं सभी हम ही पहले जगे यह पर यहां तीनों लोग लेटी हुई हैं मेरे पास थी तो चली गई गुंजन के पास सोवे के टाइम गुंजन गुंजन अंजली गुंजन अंजली कभी आँख खुल गया वीडियो का नाम चुनते तो यहाँ पर सब लेते हुए है गुंजन उठ गई इस वाले मच्छरदानी ने दिखाते हैं अभी यहाँ पर लेते हुए है तो पूरा तो यहाँ पर यह भी लेते हुए है सुबा हो गया तो एक बार जाटके दुबारा सोते हैं कंदत को जगआई दिखिए इसी तरह करते हैं एक बार देखिए फिर सौ गए यहाँ पर मच्छरदानी लगा है इसी तरह देखिए इस समय गर्मी से बचने के लिए हम सब का खुले आसमान में सोना होता है यहां सो रहे हैं सब लोग और एक चार पाई तो यहां पड़ा रहता है तो चलते हैं हम सब जाड़ू यह सब लगाते हैं यहां कमच्छदानी हटाती है तो दोस्तों जैसे मैं सो के उठी देखिए उसी तरह हूँ सुभे सुभे और यहाँ पर सब को जगा रही थी बोली की उठो अभी सब कोई उठने का नाम नहीं ले रहे हैं चन्दन के पापा उठ गए अभी कैमरा के पीछे मैं बोल रही थी तो चन्दन अभी आँख मीज रहे हैं और तो मोटर चालू कर दिये हैं पानी भरने के लिए कुछ ही तरह लगाए हुए हैं एक साइड से ला तो रात में लाइट काट कट जाता है बाल बाल और इतना धूलू रहा हम सब के अहाँ साम के टाइम हम सब जब सोय थी तो धूल मिट्टी सब साब करे थी लेकिन फिर धूल मिट्टी हो गया तो रात मों ये आगन इसकी तरह खाली नहीं रहेता है अब ही गर्मी है लेकिन सुब्य के टाइम ठन लगनी लगता है सब अपना कंबल और न तब लेकर बैट दें अब ही नीद लगा चंदन तो नहां है चंदन की पापा यहां पाओधिय में पानी दे रहे इधर ता मक्छादानी निजाल देते हैं तो महां चंदन बिस्तरा ले गए अपना रखने के लिए पंखा रख रहे हैं एक एक पंखा ले जाओ पंखी को रख रहे हैं और मैं संबल को पॉल्ड करहीं है अब उतने का नाम नहीं ले रही है उत जाओ तो दोस्तो धूल मित्ती सब आकर इस पर और आता रहता है विस्तरा तो इस तरा हम सब बचाते हैं आकर वहां से बिस्तरा से उठाई तो इस पर आता रहता है तो सही चार पाई हता के यहां तुझे कपड़ा धूल दी इतना का खतन तुझे तो कपड़ा को भैला देते हैं तो यहां सारा कपड़ा भैला चुके हैं गभाई नयुद्चर को बिल्ली है घुले चलते हैं रखने इहां पर बर्टन रख दी और घर थूल थूल मिल्य्सा लगा है उछा लगा तुके हैंनी सा तो चलते हैं नलका सफाई करते हैं फट्स का और नहाते इसी गाम बचा है तो यहां पर पानी भड़ा ही हूँ नहाने के लिए और पूरा फ्रत को भूल दी हूँ यहां तक में भड़ा है हैं पानी को पाई को रख देते हैं तो हम नहा चुके हैं और बाल को पुखा रही है जाए बना दी है गुंजन पर चाय बना दी हैं चावल सीतन डाल दी है अब चलते हैं सब्जी और डाल रोटी बनाने का तयारी कर दे हैं तो चाय जा रही है चानने चंदं के पापा चाय पिए अब जा रही है काम पे आठ बजी गया हम जा रहे हैं पापी के वीडियो भेजी थी तो पढ़के कमेंट सबका बहुत अच्छा लगा है और चनन के पापा का तरफदारी आज काल बहुत हो रहा तो बहुत अच्छी बात है नई एक समय है आज चार महीना पाफ पहले चनन के पापा का बुराई ही आ सब्सक्राइब के लिए और कोई बात नहीं है सब्सक्राइबर और भगवान के रुप होते हैं वो जो भी बोलते हैं कोई मैं कभी किसी को पलट के उल्टा जवाब नहीं दी हूं और देना भी नहीं चाहूंगे जीवन में बस थोड़ा बीडियो में बोल देते हैं कि थोड़ा कमेंट कम आए इस टाइब का तो कम आता है बत यहीं है कोई चिल नहीं दोस्तों जब आप सब के वज़े से मेरा घर चलता है बच्चों को परिवरीज कर रहे हैं तो आप गलत क्या कहते हैं ना जो अच्छा करता है वो जहापड मार भी देता है तो गलती का कोई गलती नहीं रहता क्योंकि अच्छे के लिए बोलते हैं और जो बुरे के लिए बोलते हैं उन पर नाराजगी होता है जो अच्छे के लिए बोलते हैं उन पर कोई नाराजगी नहीं कम से कम बुराई करते हैं तो वीडियो तो देखते हैं हमारा यही तह तो थोड़ा टाइटल पढ़ा चड़ा के सभी व्लोगर डाल देते हैं और डालना पड़ेगा क्योंकि देख रहे हैं आप सब मेरा चैनल का ग्रोह कम हो रहा है तो प्लीस आप सब टाइटल पर मत जाईए वीडियो देखिए वीडियो में कोई गलती पाईए तो उस पर आप सब एक्षिन लेजिए तो अब चैनल की पापा चलते हैं एकाम पे मैं आप सब को बाहर का लोकेशन इसी बहाने दिखा रहेती हूं थोड़ा सा तो यहां जा रहे हैं है सब लोग बैठ ली है बीबाल में मैं कंगी भी नहीं की सिंदूर पिंगी नहीं लगाई वृसे वीडियो के आ गई टाइम ही नहीं मिला तो जा रहे हैं हैं काम पे अनजली भी काम पे जा रही हो दुखान पे उतरेंगे तो दो सावारी का सीट यही सब छेका लेंगी तो पैसा कहां से मिले गया ताटा करके तो गाड़ी फटेगा उधर आगी यहां से चलती हूं खाना बनाने के तयारी करती हूं हमारा बैगन सफ़र फटे देखिए पक जा रहा है यह तब पीला जैसे आ पूल सुबाब फुलाने माला है सब कली विखरां हुआ है चाई पीते हूं बास पील जैसे चाई तो हमारे हमको चाई आधा गिलास दी है इतना चाई मैं नहीं पीऊंगी चाई पील लेते हैं खाना बनाते हैं दोस्तों यहां पर रोटी बना रहे हैं चावल पक गया है तो हमारे रोटी यहां बन गई है तो रोटी बना चुके हैं अब सबजी बनाना बाकी है यहां पर सरसो का तेल डाल दी हूं कडारी में चलती हूं तड़क लेती हूं यहां आलू चना उबाल के रखी हूं पीपर डाल देते हैं जीरा को तो पड़ी हुई थी कस्तोरी में तो डाल दी हूँ, तड़के में ले ली हूँ, मिक्स मसाला तो घोल बना लेते हैं, पानी डाल दी हूँ, तड़के हमारा भून गया है, मसाला को डाल दी है, पर मसाला हमारा पक गया है, इन पे आलू चना डाल देते हैं, चना आलू को उबाल ले थी, सब्जी के अंफार डा तो दोस्तों सब्जी पक गया है पूरा पांच मिनाट तक सब्जी को पकाए है यहां पर सब्जी कुछी इस तरह हमारा बना हुआ है देख लीजिए तो पड़ाही को नीचे उतार के रख देखे खाना बना ली सब के बाल में कंगी भी कर दी यहां कपड़ा उतार के रख रह है तो जो चूखा है वही उतारेंगे अंदली भी लगए यह नहीं सूखा है तो यहां पर सारा साड़ी कपड़ा सब सूख गया है तो सब अपना कपड़ा भी खोल्ड करके रख देंगे तो दोस्तों सारा काम निफ्टा के दुपहर का समय यह करीब 11 बच गया होगा तो च दोस्तों आज का वीडियो आज का वीडियो में कोई गल्सी होगा तो माफ करना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्ताइब